सबसे पहला आपका डाउट ये था कि आपका रिजल्ट कब तक आएगा, दूसरा आपका फिजिकल एग्जामिनेशन कब होगा, नॉर्मलाइजेशन में आपके कितने नंबर यहाँ पर बढ़ने के चांसेस है, उसके साथ ही साथ नेगेटिव मार्किंग आपकी वन फोर्थ होगी या वन एट्थ होगी, फिजिकल की कट ऑफ कितनी जा सकती है। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को ये डाउट था कि मैम नॉर्मलाइजेशन में कितने नंबर बढ़ने के चांसेस है। बहुत से लोग तो आपको ऐसे भी बता रहे हैं कि बहुत बहुत नंबर बढ़ेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। मैक्सिमम नंबर बढ़ने के यही चांसेस है। शिफ्ट पे डिपेंड करता है कि आपकी शिफ्ट किस हिसाब से गई है नॉर्मलाइजेशन का। उसके साथ ही साथ अगर मैं आपको शिफ्ट एनालिसिस बताती हूँ, सबसे इजी शिफ्ट आपकी 22 फरवरी 2024 की फर्स्ट शिफ्ट बताई गई एंड सब एंड उसके बाद में आपका फिजिकल एग्जामिनेशन होगा। और फिजिकल एग्जामिनेशन कब तक कंडक्ट करवाया जाएगा, देखो दिल्ली पुलिस के लिए भी मैंने कट ऑफ का एक वीडियो बनाया था, बहुत ही ऑथेंटिक था, आप जाकर देख सकते हैं। लगभग सिमिलर से ही नंबर गए थे जो मैंने आपको यहाँ पर बताए थे। jaihind everyone, this is Bhagyashree. Hopefully all are doing very well. आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट ने Ssc Gd का एग्जामिनेशन दिया था, उनमें से ही मुझे बहुत से स्टूडेंट के कमेंट्स देखने को मिले Ssc Gd के एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग। उनमें से डायरेक्टली पाँच छः ऐसे कमेंट या क्वेश्चन थे जो बहुत से स्टूडेंट्स के सिमिलर थे। उन सभी को मैंने राइट डाउन किया है और आज ये वीडियो है उन सारे डाउट्स पर यहाँ पर बनने वाली है। सबसे पहला आपका डाउट ये था कि आपका रिजल्ट कब तक आएगा, दूसरा आपका फिजिकल एग्जामिनेशन कब होगा, नॉर्मलाइजेशन में आपके कितने नंबर यहाँ पर बढ़ने के चांसेस है, उसके साथ ही साथ नेगेटिव मार्किंग आपकी वन फोर्थ होगी या वन एट्थ होगी, फिजिकल की कट ऑफ कितनी जा सकती है। तो आप अपने सारे डाउट्स को दूर करने के लिए सबसे पहले वीडियो आप एंड तक जरूर देखने का। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आपको टाइम पर अपडेट मिल सके। मैं आपको बता देती हूँ, ये जो आपकी आंसर की आई है वे बिल्कुल टेंटेटिव आई है, यानी कि अभी 10 तारीख तक का आप सभी को टाइम दिया गया था। जितने भी स्टूडेंट को डाउट था किसी भी प्रकार के प्रश्न में तो उसमें करेक्शन के लिए टाइम दिया गया था। आप जब आरटीआई लगाते हैं किसी प्रश्न की और एसएससी को ये लगता है कि दिया गया प्रश्न एग्जामिनेशन में गलत है, तो उसका जो नंबर है जिस व्यक्ति ने आरटीआई लगाया है उसको, उसके साथ ही साथ उस शिफ्ट में बैठने वाले सभी कैंडिडेट को उसका नंबर यहाँ पर मिलता है। अब मैं आपको बता देती हूँ वन बाय वन जितने भी आपके प्रश्न हैं। सबसे पहला प्रश्न तो ये कि आपका रिजल्ट कब डिक्लेयर होगा, क्योंकि आंसर की तो आपकी आ चुकी है, अब आपको दिया गया समय करेक्शन का वो भी यहाँ पर ख़त्म हो गया है। तो आपका रिजल्ट जो है, अगर फिजिकल के रिजल्ट की मैं बात करती हूँ कि फिजिकल में कौन-कौन से स्टूडेंट अपीयर होंगे, उनका रिजल्ट जो है आपको मई के एंडिंग में देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके साथ ही साथ मैं आपको बता देती हूँ कि कई स्टूडेंट का ये डाउट था कि मैम हमने एनसीसी कर रखा है तो हमारा जो रिजल्ट है उसमें हमारे एनसीसी के मार्क्स ऐड होकर आएंगे या नहीं आएंगे। देखिए इस चीज़ को समझने की कोशिश कीजिए, जब आप फॉर्म भरते हैं तो एक प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि क्या आप एनसीसी कैंडिडेट हैं या आप एनसीसी के किसी प्रकार के सर्टिफिकेट को यहाँ पर रखते हैं, यदि रखते हैं तो किस प्रकार का रखते हैं। तो आप ये सारी बातें तो आप फॉर्म में ही बता देते हैं। तो जब आपका रिजल्ट आएगा तो आपके एनसीसी के मार्क्स ऐड होकर आएंगे, तो ये बात आप अच्छे से ध्यान रख लीजिए। सबसे पहला आपका ये डाउट था कि मैम रिजल्ट कब तक आएगा, तो देखिए 10 अप्रैल तक का आपको टाइमिंग दिया गया था करेक्शन का। उसके बाद में जैसे ही अगर एसएससी को लगता है कि दिया गया प्रश्न गलत है तो जिस कैंडिडेट ने आरटीआई लगाई है उसको, उसके साथ ही साथ वो सारे कैंडिडेट जो उस शिफ्ट में अपीयर हुए हैं उन सभी को उस गलत प्रश्न जो एग्जाम में आया था उस सभी के नंबर मिलेंगे। अब प्रश्न ये है कि मैम हमारा आंसर की तो आ गई है, रिजल्ट कब तक आएगा? तो रिजल्ट जो है वो आपको फर्स्ट वीक ऑफ मे में ज़रूर देखने को मिलेगा एंड उसके बाद में आपका फिजिकल एग्जामिनेशन होगा। और फिजिकल एग्जामिनेशन कब तक कंडक्ट करवाया जाएगा? जैसे ही आपका रिजल्ट आ जाता है आप उसमें 20 से 25 दिन जोड़कर, यानी कि आप चलते चलते आएंगे मई के एंडिंग या फिर जून के फर्स्ट वीक में आपको अपने फिजिकल की फिक्स डेट यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। उसके साथ ही साथ मैं आपको बता देती हूँ, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को ये डाउट था कि मैम नॉर्मलाइजेशन में कितने नंबर बढ़ने के चांसेस है। बहुत से लोग तो आपको ऐसे भी बता रहे हैं कि बहुत बहुत नंबर बढ़ेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। मैक्सिमम नंबर बढ़ने के यही चांसेस है। शिफ्ट पे डिपेंड करता है कि आपकी शिफ्ट किस हिसाब से गई है नॉर्मलाइजेशन का। उसके साथ ही साथ अगर मैं आपको शिफ्ट एनालिसिस बताती हूँ, सबसे इजी शिफ्ट आपकी 22 फरवरी 2024 की फर्स्ट शिफ्ट बताई गई है एंड सब, सबसे टफ शिफ्ट है वो 27 फरवरी 2024 की फर्स्ट शिफ्ट बताई गई है। तो उनके आधार पर अगर देखा जाए तो 10 से 12 नंबर ही आपके बढ़ने के यहाँ चांसेस है। बहुत ज़्यादा नंबर आपके यहाँ नॉर्मलाइजेशन में नहीं बढ़ेंगे। उसके साथ साथ मैं बता देती हूँ, बहुत सारे लोग कहते हैं कि नॉर्मलाइजेशन का आपके करेक्शन पर यानी एक्यूरेसी पर, उसके साथ ही साथ आपकी शिफ्ट पर भी डिपेंड करता है। नॉर्मलाइजेशन को रिलेटेड एक वीडियो मैं आपके लिए ज़रूर लेकर आऊँगी, उसमें आपके सारे डाउट यहाँ पर दूर होंगे। उसके बाद मैं आपको बता देती हूँ कि फिजिकल एग्जामिनेशन है वो आपके जून में लगभग आपको डेट देखने को मिल जाएगी। फिजिकल जो है वो आपका हलवा नहीं होता है, बॉयज़ एंड गर्ल दोनों की ही मैं बात करती हूँ। तो गर्ल्स को 1600 मीटर रनिंग करनी होगी साढ़े आठ मिनट में एंड बॉयज़ को जो है पाँच किलोमीटर की रनिंग चौबीस मिनट में यहाँ पर करनी होगी। उसके अलावा तीन चार डाउट थे, उनमें से रिजल्ट कब आएगा क्लियर हो गया, फिजिकल कब होगा ये भी क्लियर होगा, नॉर्मलाइजेशन में कितने नंबर मैक्सिमम बढ़ेंगे, 10 से 12 ही बढ़ेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ेंगे। शिफ्ट का भी मैंने आपको बता दिया कि कौन सी शिफ्ट टफ थी और कौन सी शिफ्ट आपकी यहाँ पर ईजी थी। उसके अलावा नेगेटिव मार्किंग आपकी कितनी होगी, तो नेगेटिव मार्किंग वन बाई फोर होगी या वन बाई एट होगी, नेगेटिव मार्किंग आपकी यहाँ पर वन बाई एट होगी। उसके अलावा एक डाउट और था कि फिजिकल की कट ऑफ कितनी जाएगी, तो ये बताना अभी तो बहुत बड़ा हरक्यूलेंट टास्क है क्योंकि अभी मैं पूरा डाटा कलेक्ट कर रही हूँ। प्रीवियस ईयर की जितनी भी कट ऑफ गई है उनको लेकर, उसके साथ ही साथ काफ़ी सारे बच्चों के रिव्यू मुझे आए हैं और उसके साथ आप सारे कैंडिडेट आपने अभी अपना रो स्कोर देख लिया होगा, मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपके कितने प्रश्न आपके यहाँ पर सही हो रहे हैं, कितने नंबर आपके हिसाब से यहाँ पर बन रहे हैं, ताकि मैं आपको कट ऑफ से रिगार्डिंग भी वीडियो बता सकूँ, बना सकूँ। देखो दिल्ली पुलिस के लिए भी मैंने कट ऑफ का एक वीडियो बनाया था, बहुत ही ऑथेंटिक था, आप जाकर देख सकते हैं। लगभग सिमिलर से ही नंबर गए थे जो मैंने आपको यहाँ पर बताए थे।
कोशिश करूँगी इस पर भी एक सही ऑथेंटिक डाटा आपको बता सकूँ और आप अपनी तैयारी में अच्छे से जुट सके। एक बात मैं आपको साफ-साफ बता देती हूँ, अगर आपके बहुत ही कम नंबर है तो आप स्किप कीजिए इस चीज़ को, क्योंकि 2024 में अगस्त में आ, फिर से आपको Ssc gd की वैकेंसी देखने को मिलेगी। तो आप यहाँ बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करने के बजाय फिर से अपनी रिटन एग्जामिनेशन की तैयारी कर दीजिए। अगर आपको ये लगता है कि बहुत ही कम नंबर है और अगर आप एक एवरेज से नंबर रख रहे हैं और आपको लगता है कि आपके चांसेस है इस बार, तो आप अपनी तैयारी में फिजिकल की में जुट जाइए। हाँ, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपके कितने नंबर यहाँ पर बन रहे हैं, ताकि मैं आपको एक सही डेटा बता सकूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।